तो हेलो दोस्तों, नमस्ते, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों आज आपके लिए बहुत ही बिग अपॉर्चुनिटी लेकर आया हूँ। गाइज ये वैकेंसी आ रही है एनएचपीसी की तरफ से गाइज, जो है कि मिनी रत्न कंपनी के कैटेगरी में आती है, पीएसयू कंपनी है। बात करें गाइज तो यह एक हाइड्रोलिक पावर यूनिट है गाइज। इसमें डिप्लोमा वालों के लिए गाइज बहुत ही बिग अपॉर्चुनिटी आई हुई है दोस्तों। यदि आपके पास डिप्लोमा की हो मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और सिविल से दोस्तों, तो आपके लिए ये गाइज बहुत ही बिग अपॉर्चुनिटी है। मैं आपको पूरा डिटेल बताऊंगा किस तरह इस फॉर्म को अप्लाई करना है और साथ ही साथ आपको गाइज पूरा इसका प्रोसेस बताऊंगा, कौन-कौन से गाइज ब्रांच वाले अप्लाई कर सकते हो, साथ ही गाइज क्या है एज लिमिट, क्या गाइज इसमें एक्सपीरियंस मांगा गया है कि नहीं, मतलब ए टू जेड आपको यहाँ पे आपको नॉलेज देने वाला हूँ। तो चलते हैं सीधे इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे और पूरा डिटेल डिटेल में बात करते हूँ। उससे पहले हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर हिट कर दीजिए, क्योंकि गाइज आने वाले टाइम पे आपको इसी तरह गवर्नमेंट जॉब का अपडेट देता रहूँगा। तो चलते हैं सीधे इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। तो ये रहा इसका एनएचपीसी लिमिटेड का ऑफिशियल नोटिफिकेशन। देखिए यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन नंबर लिखा हुआ है। दोस्तों सीधा हम लोग बात करते हैं जो डिप्लोमा वालों के लिए वो वाला पोस्ट। सिंपल सा गाइज यहाँ देखिए जो पहला पोस्ट आपको देखने को मिल जाएगा वो गाइज जूनियर इंजीनियर सिविल। देखिए गाइज इसका पे स्केल देखिए कितना बेहतरीन है, उनतीस हज़ार छः सौ से लेके एक लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ पर मंथ आपको मिल जाएगा। क्वालिफिकेशन की बात करें गाइज तो full time diploma in civil engineering से किए हो सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, तो गाइज आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। नॉलेज ऑफ ऑटोकेड होना चाहिए गाइज, ये आपके पास होना चाहिए, तो देख लीजिएगा। तीस ईयर्स इसका एज लिमिट रखा है, but S T S C वालों को उसको रिजर्वेशन मिल जाएगा। टोटल ऑफ पोस्ट की बात करें तो सिक्सटी एट है। करंट ईयर की बात करें गाइस तो एस सी के लिए ग्यारह है, एस टी के लिए चार है, ओ बी सी के लिए उन्नीस है, ई डब्ल्यू एस के लिए छः है और यू आर के लिए अट्ठाईस है। अगला पोस्ट देखिए, अगला पोस्ट की बात करें तो जूनियर इंजीनियरिंग, इसका भी गाइस पे स्केल सेम होने वाला है। Full time diploma in electrical engineering किए हो सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, knowledge of AutoCAD will be added of the advantage, सिर्फ आपको एडवांटेज दिया जाएगा यदि आपने ऑटोकेड करके रखा है तो। बट आप सिंपल से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग पास आउट हो फिर भी आप अप्लाई कर सकते हो फॉर्म को। इसका भी गाइज एज लिमिट तीस साल है। बाकी guys total number of post की बात करें तो चौंतीस है। बैकलॉग वैकेंसी की बात करें गाइज तो एससी के लिए एक है। करंट ईयर की वैकेंसी की बात करें तो एससी के लिए चार, एसटी के लिए तीन, ओबीसी आठ, ईडब्ल्यूएस तीन, यूआर के लिए पंद्रह है। अगला जो पोस्ट है वह गाइज जूनियर इंजीनियरिंग मैकेनिकल, इसका गाइज पे स्केल भी सेम होने वाला है। आ, इसका गाइज बात करें क्वालिफिकेशन तो डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग होना चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ। इसमें भी गाइज ऑटो ऑटोकेट का नॉलेज है तो गाइज आपको एडवांटेज दिया जाएगा। तीस साल एज लिमिट रखा गया है। टोटल वैकेंसी इकतीस है। करंट ईयर की बात करें तो एससी में पाँच, एसटी का दो, ओबीसी के लिए छः, ईडब्ल्यूएस तीन और यूआर के लिए पंद्रह वैकेंसी है। आइए एप्लीकेशन फ़ी एप्लीकेशन फ़ी की बात की जाए तो यहाँ पे general OBC and general EWS के लिए ढाई सौ रुपया लगने वाला है। बाकी S T S C ex serviceman और पीडब्ल्यूडी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, उनके लिए कोई भी फ़ी लगने वाला नहीं है। तो आप यदि बिलोंग करते हो तो ज़रूर अप्लाई कीजिए, बिग अपॉर्चुनिटी आपके पास होने वाला है। आप कैसे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो तो देखिए इनका ऑफिशियल साइट में करियर ऑप्शन में जाके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। ये ये सब डॉक्यूमेंट्स आपके पास होना चाहिए। आप कैसे अप्लाई करोगे इसका वीडियो चाहते हो तो नीचे कमेंट या यस या नो में यहाँ इसमें कमेंट कीजिए। गाइस जिसका ज़्यादा कमेंट होगा गाइस उसी उसी हिसाब से गाइस मैं यहाँ पे वीडियो बना दूंगा। इसका सिलेक्शन प्रोसेस की बात की जाए तो guys computer based online test आपका होने वाला है। उसके बाद ही गाइस आपको अपॉइंटमेंट लेटर दिया जाएगा फाइनल मेरिट के बाद। टेस्ट टेस्ट सेंटर की बात की गाइस तो हर एक सिटी में आपका टेस्ट सेंटर हो जाएगा। अहमदाबाद, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली, गंगटोक, गुवाहाटी, हैदराबाद, ईटानगर, जयपुर, जम्मू, कोची, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, पटना, रांची, जयपुर और शिमला। यानी गाइज ऑल ओवर इंडिया में इसका एग्जामिनेशन सेंटर होने वाला है। अब बात करते हैं गाइज सिलेबस के बारे में। देखिए जो मेडिकल ऑफिसर है और बाकी जो जेई है गाइज उनका सिलेबस सेम है। पार्ट वन में गाइज एक सौ चालीस एम सी क्यू पूछा जाएगा आपका डिसिप्लिन से, तीस क्वेश्चन आपका जनरल अवेयरनेस, पार्ट थ्री में तीस क्वेश्चन रीजनिंग सबसे पूछा जाएगा। तो गाइज हाँ, और एस टी एस सी वालों के लिए यहाँ पे रिजर्वेशन आराम से मिल जाएगा, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं। एज लिमिट की बात करें गाइज तो देखिए age relaxation S T S C वालों के लिए पाँच साल, ओबीसी के लिए तीन साल, पी पी डब्ल्यू के लिए यहाँ पे दस साल एज रिलैक्सेशन आपको देखने को मिल जाएगा। तो गाइज यही था अपडेट। बात करें गाइज इस इस फॉर्म को लेकर इंटरेस्टेड तो जरूर अप्लाई कीजिए, बिग अपॉर्चुनिटी है गाइज एनएचपीसी लिमिटेड में काम करने के लिए गाइज सैलरी काफ़ी बढ़िया है। यदि आप डिप्लोमा पास आउट हो, बिल्कुल फ्रेशर हो तो आराम से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया। मिलता है इसी तरह एक न्यू अपडेट के साथ, तब तक जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।